Drishti IAS के डेली करंट न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज़ में चर्चा का विषय है अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस 2022। हर साल 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खनन कार्य सहायता दिवस मनाया जाता है। 2022 के लिए इसे United Nations Mine Action Service यानी UNMAS द्वारा Safe Ground, Safe Steps, Safe Home theme के तहत मनाया जा रहा है। Safe Ground 2019 में शुरू किया गया एक वैश्विक अभियान है जिसका उद्देश्य खदानों को खेल के मैदानों में बदलना है। Safe Steps उन लोगों की ओर ध्यान आकर्षित करता है जो उन क्षेत्रों में रहते हैं जहां अभी भी बारूदी सुरंगें हैं। Safe Home संघर्ष के बाद की व्यवस्था में लोगों की व्यक्तिगत सुरक्षा को बहाल करने पर केंद्रित है। यह दिवस लोगों में लैंड माइंस की वजह से पैदा हुए खतरों से सुरक्षा प्रदान करने, स्वास्थ्य और जीवन से संबंधित परेशानियों के प्रति जागरूकता फैलाता है। साथ ही इसका मकसद राज्य सरकारों को खदान क्लियरिंग प्रोग्राम विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना और दुनिया भर में लोगों को बारूदी सुरंगों से बचाने की दिशा में काम करना है। जान लेते हैं इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। 8 दिसंबर 2005 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने घोषणा की थी कि हर साल 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खनन कार्य सहायता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। 2018 में UNMAS ने संयुक्त राष्ट्र Mine Action स्ट्रैटेजी 2019 से 2023 का मसौदा तैयार किया था। लैंड माइंस पर प्रतिबंध लगाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अभियान यानी ICBL की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। इसे उन्नीस सौ सत्तानवे में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। Anti personnel mine ban convention, जिसे आमतौर पर एंटी पर्सनल माइंस के उपयोग, स्टॉकपाइलिंग, उत्पादन और हस्तांतरण तथा उनके निवेश के निषेध पर कन्वेंशन के रूप में जाना जाता है, 1999 में लागू हुआ था। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.